तो क्या हाल है भाई सभी के? तो गाइज़ ये है आज मेरे पास में iphone 11 जिसे मैंने Cashify से परचेज किया है सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। और आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका पूरा का पूरा डिटेल में रिव्यू देने वाला हूँ कि अगर आप भी भाई iphone 11 के साथ जाना चाहते हो 2024 में तो क्या ये फ़ोन आपके लिए अच्छा रहेगा या फिर आपको इसको स्किप करके iphone 12 के साथ जाना चाहिए या फिर जो पच्चीस हज़ार के अराउंड नए एंड्रॉयड फोन्स आते हैं उनके साथ जाना चाहिए। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो, वीडियो को भी लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। चलिए फिर सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन के लुक्स और डिजाइन के बारे में। और हाँ, अगर आपको इसकी पूरी की पूरी अनबॉक्सिंग डिटेल वीडियो देखनी हो कि Cashify से कैसे बॉक्स में आता है और बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो उस वीडियो का लिंक आपको आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी जाके चेकआउट कर सकते हो। तो अगर मैं आपसे बात करता हूँ फोन के लुक्स एंड डिजाइन के बारे में, तो यहाँ पे हमको भाई ये टू कैमरा स्लॉट्स वाला मॉड्यूल मिल जाता है और यही भाई वो पहला फोन था जिसने इस टाइप वाला कैमरा मॉड्यूल को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था। जैसे मेरे पास में व्हाइट कलर में है, बहुत ही ज्यादा बढ़िया भाई लुक दे रहा है। यहाँ पे जो apple का लोगो है वो भी मिडल में पहली बार भाई iphone 11 में ही आया था। डिस्प्ले की बात करता हूँ फ्रंट में, तो यहाँ पे हमको भाई बहुत बड़ी नॉच मिल जाती है, साथ में बेजल्स भी बहुत ज्यादा मिल रहे हैं, एल्यूमिनियम फ्रेम्स मिल जाते हैं साइड में, और यहाँ पे जो बटन है यहाँ पे अलर्ट स्लाइडर्स है, वॉल्यूम रॉकर्स हैं, और राइट हैंड साइड में यहाँ पे हमको पावर टर्न ऑफ बटन मिल जाता है और यहाँ पे भाई हमको सिम ट्रे मिल जाती है। बॉटम की बात करता हूँ, यहाँ पे हमको स्पीकर ग्रिल, माइक्रोफोन और लाइटनिंग पोर्ट मिल जाता है। और टॉप की बात करता हूँ तो यहाँ पे पूरा का पूरा भाई हमको फ्लैट फ्रेम देखने के लिए मिल रहा है। लुक्स एंड डिजाइन के बारे में तो भाई मैं यही कहूंगा कि जो फोन्स एंड्रॉइड वाले आ रहे हैं ना पच्चीस हजार के आसपास, उनसे तो भाई बहुत ज्यादा बढ़िया लुक यहाँ पर मिल रहा है। और लीक्स के अकॉर्डिंग भाई iphone 16 जो होगा ना, उसके जो नॉन प्रो मॉडल्स होंगे उनमें भी भाई शायद से iphone 12 और iphone 11 वाले ही कटआउट को इंट्रोड्यूस किया जाए। ये भाई लीक्स आ रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ भाई मैंने लीक्स देखे थे इसलिए मैंने आपसे बताया। चलिए गाइस अब बात कर लेते हैं इस फोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इसमें आपको मिल जाती है 6.1 इंचेस की liquid retina IPS LCD display, जिसमें आपको 79% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है। जी हाँ, जैसे कि मैंने आपसे कहा ही था कि भाई इस फोन के अंदर हमको बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े बेजल्स देखने के लिए मिल जाते हैं। 326 पीपीआई की डेंसिटी है और इसमें आपको 625 निट्स की पीक ब्राइटनेस भी देखने के लिए मिल जाती है, जिसका भाई मैं ब्राइटनेस टेस्ट आपको सनलाइट में जाके दिखा दूंगा। और स्पेक्स के अकॉर्डिंग तो हमको यहाँ पे स्क्रैच रेजिस्टेंस ग्लास भी मिल जाता है, जिसमें हम भरोसा पता नहीं भाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, वो तो यूज करने के बाद ही पता लगेगा। बाकी ओवरऑल अगर मैं आपसे डिस्प्ले परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो भाई देखो iphone का जो ऑप्टिमाइजेशन है ना, उसका तो भाई कोई कॉम्पिटिशन है ही नहीं। चाहे आप कितना ही महंगा एंड्रॉइड फोन ले लो, मैं तो आपसे कह रहा हूँ भाई आप एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा ले लो सैमसंग का, और इस फोन को बैठा देना भाई साथ में, जो ऑप्टिमाइजेशन है ना ऐप्स के जो एनिमेशंस हैं, ओवरऑल जो स्पीड है उसको भाई मैच नहीं कर सकते हो आप, चाहे आप पचास हजार का एंड्रॉइड फोन क्यों ना ले लो। चलिए फिर youtube पे मैं आपको एक फोर के वीडियो दिखाता हूँ, तब देखते हैं भाई कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस कैसा रहता है। यहाँ पे मैंने पूरा फोर के कंटेंट चला दिया है youtube के अंदर, और रिफ्लेक्शन अगर रिंग लाइट का आ रहा हो ना तो भाई प्लीज इग्नोर करना, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको इंप्रूव करने की ट्राई करूंगा। लेकिन यार देखो कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस जो है वो बहुत अच्छा है, कलर्स एंड कंट्रास्ट जो है भाई मैं तो यहाँ पे इमेजिन कर सकता हूँ आपको अगर रिंग लाइट का रिफ्लेक्शन आ रहा हो तो यार बहुत अच्छा भाई कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस है। लेकिन अगर आपने भाई पहले iPhones को यूज करा है ओलेड डिस्प्ले वाला, तो यार आपको थोड़ा सा ऐसा लगता है ना डिक्रीमेंट सा लगेगा, क्योंकि भाई मेरे पास में ओलेड डिस्प्ले वाला है इसलिए मेरे को अपने वाले की डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि इसके अंदर हमको एलसीडी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। लेकिन एंड्रॉइड से अगर मैं कंपैरिजन करता हूँ, एंड्रॉइड के एमोलेड से अगर मैं कंपैरिजन करता हूँ तो आपको थोड़ा सा भाई यहाँ पे फर्क नहीं मिलेगा, बिल्कुल इक्वल और ज़्यादा ही मिलेगा, क्योंकि इसका जो कलर्स हैं वो बहुत अच्छे से इसने मेंटेन कर रखे हैं। तो ओवरऑल जो डिस्प्ले है, कंटेंट वॉचिंग एक्सपीरियंस है, वो अच्छा लगा मेरे को। चलिए गाइस, अब बात कर लेते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस के बारे में। हमको फ़ोन के अंदर देखने के लिए मिल जाती है apple की ए थर्टीन बायोनिक चिप। सबसे पहले चीज़ बता देता हूँ, ये जो फ़ोन है फाइव जी नहीं है, फोर जी चिपसेट है भाई इसके अंदर, और फोर जी बी रैम के साथ में आता है। वन ट्वेंटी एट जी बी वाला मेरे पास में वेरियंट है, हाई एंड वेरियंट आता है, वो आता है भाई to fifty six G B वाला। परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो गेमिंग टेस्ट जो है भाई, बीजीएमआई टेस्ट पूरा का पूरा अगली वीडियो में सेपरेट वीडियो में बनाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको इसका पूरा गेमिंग टेस्ट दूंगा, साथ ही मैं बैटरी टेस्ट भी भाई मैं इस फोन का लाऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना, जिससे आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाए। बाकी बेसिक परफॉर्मेंस की बात करता हूं तो बहुत बढ़िया भाई, अनबीटेबल परफॉर्मेंस है इस फोन की। अगर मैं बात करता हूं अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के प्राइस पॉइंट की, इवन एंड्रॉइड में तो भाई अगर मैं चालीस पचास हजार के भी आसपास पहुंच जाऊं तो इस फोन की टक्कर की परफॉर्मेंस आपको कोई सा फोन नहीं देगा एंड्रॉइड की अगर मैं बात करता हूं आपसे। और हाँ, गेमिंग टेस्ट के लिए मैंने आपसे कहा है अगली वीडियो आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब आप कर लेना। चलिए अब बात कर लेते हैं फोन के कैमरा सेगमेंट के बारे में। तो बैक में हमको भाई ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें 12 मेगापिक्सल का मेन लेंस है, 12 मेगापिक्सल का ही हमको यहाँ पे एक अल्ट्रा वाइड लेंस देखने के लिए मिल रहा है। फ्रंट की बात करता हूँ तो यहाँ पे भी भाई हमको 12 मेगापिक्सल्स का ही सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। चलिए यार फिर कैमरा एप्लीकेशन की बात करता हूँ तो वही टिपिकल iphone की जो कैमरा एप्लीकेशन होती है उसके जैसे ही है। यहाँ पे हमको भाई अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाता है, जिससे आप अल्ट्रा वाइड वाले अल्ट्रा वाइड कैमरे पे भी आप स्विच कर सकते हो। वीडियो की बात करता हूँ, मैक्सिमम भाई आप वीडियो को यहाँ पे शूट कर सकते हो फोर के सिक्सटी एफ पी एस से। बैक और रियर कैमरा दोनों की अगर मैं आपसे बात करता हूँ, दोनों पे आप भाई फोर के सिक्सटी एफ पी एस से वीडियो को शूट कर सकते हो। फोटो सैंपल्स आपको वीडियो में दिख ही जाएंगे। और अगर आपको भाई पूरी की पूरी कैमरा की टेस्टिंग चाहिए तो उसकी भी वीडियो आने वाली है। iphone 11 का कैमरा टेस्ट भी आने वाला है, गेमिंग के बाद कैमरा टेस्ट आएगा, इसलिए भाई मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, उसके अंदर भाई पूरी की पूरी आपको कैमरा के बारे में जानकारी मिल जाएगी। लेकिन एक चीज मैं आपसे अभी भी कह सकता हूँ, फोटोज को क्लिक करने के बाद में this is best in segment. कैमरे की बात करता हूँ तो आप भाई इसको कंपैरिजन कर सकते हो एंड्रॉइड में सैमसंग के सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ वाले प्राइस पॉइंट के फ़ोन से भी। इसका कैमरा सही में बहुत ज़्यादा अच्छा है, खासकर जो नॉइस है कम से कम नॉइस रखता है। चलिएगा इस अब बात कर लेते हैं फ़ोन के बैटरी सेगमेंट के बारे में। तो फ़ोन के अंदर हमको देखने के लिए मिल जाती है भाई थर्टी वन टेन एम एच की बैटरी, यानी कि thirty one thousand one hundred and ten M H की बैटरी। सुनने में कम लगती है लेकिन यूज़ करने में बहुत ज़्यादा है। अगर मैं आपसे बात करता हूँ, फ़ोन के साथ में भाई चार्जर नहीं आया था। यहाँ पे अगर मैं आपसे बॉक्स की स्पेसिफिकेशंस को बताता हूँ ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, यहाँ पे इन्होंने क्लियरली कर रखा है one compatible charger with cable. But unboxing मैंने करी थी, ऑन कैमरा करी थी। अनबॉक्सिंग वाली वीडियो में आप देख सकते हो भाई कैमरा चार्जर और केबल मेरे को रिसीव नहीं हुआ। पहले मैंने भाई सोचा कि रिटर्न कर दूं फ़ोन को, लेकिन भाई जो फ़ोन की क्वालिटी थी, एक सिंगल स्क्रैच नहीं था भाई फ़ोन के ऊपर, इसलिए भाई मैंने सोचा कि कोई दिक्कत नहीं यार, हज़ार पाँच सौ रुपये का हम एक चार्जर को परचेज कर लेंगे। पहले वाला भाई मेरे पास में जो है उससे ही भाई मैं चार्ज कर लेता हूँ इसको, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए भाई मैंने इसको रिटर्न नहीं करा। बैटरी की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो यहाँ पे बैटरी डिपेंड करती है कि आपके फ़ोन की बैटरी हेल्थ कितनी है। इसमें हंड्रेड परसेंट बैटरी हेल्थ है। अब देखो यार, अब देखो ओरिजिनल बैटरी तो सीरियसली अगर मैं आपसे बात करूँ नहीं ही होगी, क्योंकि यार देखो 100 परसेंट बैटरी हेल्थ 2019 का फ़ोन है, होने का मतलब नहीं है, और रिप्लेस्ड है, लेकिन रिप्लेस्ड भाई ओरिजिनल तो है नहीं इतना तो भाई हम बिल्कुल कह ही सकते हैं, आपको पता होगा। तो बैटरी जो है वो डिपेंड करती है आपके फ़ोन की बैटरी हेल्थ पे। मैंने कल इस फ़ोन को भाई चार्ज करा था हंड्रेड परसेंट पे, पूरी रात भाई फ़ोन की बैटरी एक परसेंट भी डिक्रीज नहीं हुई है, एक परसेंट भी। और भाई मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ सुबह से अब तक। ओवरऑल जो भाई फ़ोन की बैटरी परफॉर्मेंस है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी मेरे को लगी है। बेसिक यूज़ पे भाई आप इसको आराम से एक आध दिन यूज़ कर लोगे, यानी कि भाई दिन में अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो एक ही बार आपको इसको चार्ज करने की जरूरत पड़ेगी, इससे ज़्यादा भाई आपको इसको चार्ज नहीं करना है। ऐसी भाई इसकी बैटरी है। डिटेल में जो बैटरी परफॉर्मेंस का टेस्ट है वो भी भाई आएगा वीडियो पे, अगली वीडियो में गेमिंग वाले के साथ में मैं उसको इंक्लूड करूंगा, तो उस वीडियो को आप देख लेना, उससे आपको बहुत हद तक आइडिया हो जाएगा कि फ़ोन की बैटरी कैसी है। चलिए गाइस फिर यही थी वीडियो, बताना कैसा फोन है। अब देखो यार मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, फोन फोर जी है, इसलिए भाई बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम iphone 12 के साथ जाएं, लेकिन यार देखो इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर मैं आपसे बात करता हूँ पच्चीस हज़ार की, बाईस तेईस हज़ार में मिल जाएगा गुड कंडीशन में फोन या फिर ऑफलाइन स्टोर पे, तो भाई इस प्राइस पॉइंट पे कोई दिक्कत नहीं है फोन के साथ में। अगर आपको फाइव जी नहीं चाहिए, आपके घर में अगर वाईफाई लग रहा है, जो कि आजकल भाई मतलब सत्तर परसेंट लोगों के घर पे वाईफाई है, तो कोई इशू उनके साथ में नहीं आने वाला है। तो मैं तो आपको भाई यही रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका बजट बीस से पच्चीस हज़ार रुपये है तो एक नया फाइव जी एंड्रॉइड फ़ोन लेने से अच्छा ये रहेगा कि आप भाई इस iphone 11 के साथ जा सकते हो, क्योंकि एक फाइव जी के लिए आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना है और परफॉर्मेंस वगैरह आपको भाई बिल्कुल अनबीटेबल मिलेगी इस प्राइस पॉइंट पे। तो यार देखो अगर आप फाइव जी वाले फैक्टर को इग्नोर कर सकते हो तो आप भाई iphone 11 के साथ जा सकते हो, श्योरली जा सकते हो, बहुत अच्छा फोन है। तो फिर यही थी वीडियो, मेरे हिसाब से तो भाई आप परचेस कर सकते हो इस iphone 11 को, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। जो जो लोग प्लान कर रहे हैं नए आईफोन्स को एक्सप्लोर करने का, उनके साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना। चलिए फिर मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।